जय हिंद। आज हम लोग ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रारंभिक वर्ष से संबंधित क्वेश्चन देखेंगे, यानी ये एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, तो बार बार की समस्या आने वाला समस्या को दूर करने के लिए इसको जरूर आप देखिए। ईस्ट इंडिया कंपनी का जो पूरा नाम था the governor and company of merchants of London trading into the East Indies, इतनी लंबा नाम था। East India company, East India company का पूरा नाम था the governor and company of merchants of London trading into the East Indies था। इसको जरूर याद रखिएगा। आगे हम लोग देखते हैं। 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। वर्ष यहाँ पे बताया गया है, ये वर्ष वही वर्ष बताया गया है जो बार बार एग्जाम में पूछते हैं। तो 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी और 1609 में विलियम हॉकिंस का जहांगीर के दरबार में आगमन हुआ था। जहांगीर के दरबार में विलियम हॉकिंस का आगमन 1609 में हुआ था। 1611 में कैप्टन मिडिल्टन ने सूरत के मुगल गवर्नर से वहां व्यापार करने की अनुमति प्राप्त कर ली थी। यानी 1611 ईस्वी में सूरत के मुगल गवर्नर जो थे उसे कैप्टन मिडिल्टन ने व्यापार करने की अनुमति प्राप्त कर ली थी 1611 में। 1613 ईस्वी में सूरत में ईस्ट इंडिया कंपनी की एक अस्थायी फैक्ट्री की स्थापना हुई थी। सूरत में परमानेंट फैक्ट्री की स्थापना ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा 1613 में की गई थी सूरत में। 1615 में सर थॉमस रो राजा जेम्स प्रथम के राजदूत जहांगीर के दरबार में पहुंचे थे। कई बार पूछ देता है कि जो थॉमस रो था किसके दरबार में आया था, तो जहांगीर के दरबार में आया था। किसका राजदूत बनकर, तो जेम्स प्रथम का, राजा जेम्स प्रथम का राजदूत थॉमस रो बनकर जहांगीर के दरबार में पहुंचा था 1615 में। 1618 तक राजदूत अंतर्देशीय चुंगी से छूट सहित फ्री ट्रेड यानी मुक्त व्यापार की पुष्टि करने वाले दो फरमान, प्रत्येक फरमान सम्राट और राजकुमार खुर्रम से प्राप्त हासिल करने में सफल रहा था। इसमें वर्ष जरूर याद रखिएगा क्योंकि वहीं यहाँ पे लाया गया है ईयर्स जो कि बार बार एग्जाम में पूछते हैं। अगला हम लोग देखते हैं 1616 में कंपनी ने दक्षिण भारत में मसूलीपट्टनम में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी।
यानी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में जो दक्षिण क्षेत्र था में के मसूलीपट्टनम में अपनी पहली फैक्ट्री 1616 में स्थापित की थी। 1632 में कंपनी ने अपने व्यापार की सुरक्षा तथा समृद्धि के लिए गोलकोंडा के सुल्तान से स्वर्ण फरमान प्राप्त किया था। 1632 में 1632 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी व्यापार की सुरक्षा और समृद्धि के लिए गोलकोंडा के सुल्तान से स्वर्ण फरमान प्राप्त किया था। 1633 में कंपनी ने पूर्वी भारत में हरिहरपुर, बालासोर, उड़ीसा में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी 1633 में। सोलह में कंपनी में स्थानीय राजाओं से लीज पर मद्रास हासिल किया। ईस्ट इंडिया कंपनी ने स्थानीय राजाओं से मद्रास को लीज पर सोलह ईस्वी में लिया था। सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में कंपनी को हुगली बंगाल में व्यापार करने की अनुमति दी गई। यानी ईस्ट इंडिया कंपनी को हुगली बंगाल में व्यापार करने की अनुमति सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में मिल गई। सोलह सौ बासठ ईस्वी में ब्रिटिश सम्राट चार्ल्स द्वितीय को पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन ऑफ ब्रेगेंजा से विवाह के करने के बदले में दहेज के रूप में बॉम्बे दिया गया। बताइए कि भारत की भूमि और भारत में ये ब्रिटिश सम्राट चार्ल्स द्वितीय पुर्तगाली राजकुमार कुमारी से विवाह करता है और दहेज के रूप में भारत को दे दिया था, भारत के बॉम्बे को, सोलह सौ बासठ में। अगला देखते हैं सोलह सौ सड़सठ में। सोलह सौ सड़सठ में औरंगजेब ने बंगाल में अंग्रेजों को व्यापार करने हेतु फरमान दिया। सोलह सौ सड़सठ में औरंगजेब ने बंगाल में अंग्रेजों को व्यापार करने हेतु फरमान जारी किया था। सोलह सौ इक्यानवे में कंपनी ने तीन हजार रुपये वार्षिक के भुगतान के बदले बंगाल में व्यापार जारी रखने का राजकीय आदेश प्राप्त किया। यानी सोलह सौ इक्यानवे में ईस्ट इंडिया कंपनी ने तीन हजार रुपये वार्षिक के भुगतान के बदले में बंगाल में व्यापार जारी रखने की राजकीय आदेश प्राप्त करने में सफल रहा था।
अगला हम लोग देखते हैं 1717 ईस्वी में, 1717 ईस्वी में मुगल सम्राट फर्रुख सियर द्वारा जारी फरमान, जिसे कंपनी का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। 1717 का जो फर्रुख सियर का फरमान है, इसको ईस्ट इंडिया कंपनी का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है, ने कंपनी को भारी मात्रा में व्यापार संबंधित छूट प्रदान की थी। ये तारीख याद रखिएगा, इसको दो तीन बार देखिएगा, सभी तारीख पूरी तरह से याद हो जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं कुछ और विस्तार से। ईस्ट इंडिया कंपनी से संबंधित हम लोग जो कि भारत में अंग्रेजों का प्रारंभिक आगमन से संबंधित हम लोग देखते हैं। तो इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम जो थी, एलिजाबेथ प्रथम ने, ये एलिजाबेथ प्रथम जो थी इंग्लैंड की रानी थी, इसे भी याद रखिएगा। उस समय प्रथम ही थी जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। तो इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम के समय में 31 दिसंबर 1600, 31 दिसंबर 1600 को भारत में the governor and company of merchant of London trading into the East Indies, जो कि ऊपर बताए हैं, जिसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी था, की स्थापना हुई। इस कंपनी की स्थापना से पूर्व महारानी एलिजाबेथ ने पूर्वी देशों से व्यापार करने के लिए चार्टर तथा एक अधिकार प्रदान किया था। प्रारंभ में देखिएगा कि यह अधिकार मात्र पंद्रह वर्षों के लिए, पंद्रह वर्षों के लिए मिला था। ईस्ट इंडिया कंपनी में उस समय कुल पार्टनर की जो संख्या थी 217 थी, और इसमें एलिजाबेथ भी पार्टनर थी। 217 पार्टनर थे ईस्ट इंडिया कंपनी में। ईस्ट इंडिया कंपनी किसी एक व्यक्ति का नहीं था, इसमें पार्टनरों की, साझेदारों की जो संख्या थी 217 थी। इसे जरूर याद रखिएगा। आगे समझते हैं हम लोग, भारत में व्यापारिक कोठिया खोलने के प्रयास के अंतर्गत ही ब्रिटेन के सम्राट जो जेम्स प्रथम थे ने 1608 ईस्वी में कैप्टन हॉकिंस को अपने राजदूत के रूप में मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में भेजे थे। 1609 ईस्वी में हॉकिंस ने जहांगीर से मिलकर सूरत में बसने की इजाजत मांगी, परंतु पुर्तगीजों के विरोध और सूरत के सौदागरों के विरोध के कारण उसे स्वीकृति नहीं मिल पाई। अब आगे देखते हैं, 1615 सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में सम्राट जेम्स प्रथम ने सर थॉमस रो को अपना राजदूत बनाकर जहांगीर के पास भेजा था। रो एकमात्र उद्देश्य था, रो का एकमात्र उद्देश्य था कि व्यापारिक संधि करना। थॉमस रो जो था इसका एकमात्र ही उद्देश्य था कि भारत में व्यापारिक संधि करना। यद्यपि उसका जहांगीर से व्यापारिक समझौता तो नहीं हो सका, फिर भी उससे तत्कालिक गुजरात के सूबेदार खुर्रम से व्यापारिक कोठिया को खोलने के लिए फरमान जो होता था प्राप्त हो गया। फरमान वहीं व्यापार के लिए मिलता था। रोमन के जो थॉमस रो था कि भारत से वापस जाने से पूर्व देखिएगा कि सूरत, आगरा, अहमदाबाद, भड़ौच में अंग्रेजों की व्यापारिक कोठियाँ स्थापित कर ली गई। सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में दक्षिण पूर्वी समुद्र तट पर सर्वप्रथम अंग्रेजों ने मसूलीपट्टनम में व्यापारिक कोठिया की स्थापना की थी। ये भी याद रखिएगा कि सोलह सौ ग्यारह में दक्षिण पूर्वी, जो ये भारत का अगर नक्शा इधर ईस्ट हो गया तो ये मसूलीपट्टनम जो कि आंध्र प्रदेश में है, में व्यापारिक कोठिया की स्थापना की थी। सोलह सौ उनचालीस ईस्वी में मद्रास में, सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में हुगली में व्यापारिक कोठिया खोली गई। सोलह सौ इकसठ में इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स जो द्वितीय थे का विवाह हुआ था पुर्तगाली की राजकुमारी से, जो कि हम लोग बात किए हैं। कैथरीन से विवाह होने के कारण चार्ल्स को बम्बई दहेज के रूप में प्राप्त हुआ था, जिसे उन्होंने 10 पाउंड, ये भी याद रखिएगा 10 पाउंड, 10 पाउंड वार्षिक किराए पर कंपनी को दे दिया था। ये सम्राट जो था चार्ल्स द्वितीय पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन से विवाह किया, दहेज में मुंबई मिला, मुंबई को क्या किया कि 10 पाउंड लेकर कंपनी को ये जगह दे दिया। पूर्वी भारत में अंग्रेजों ने अपना पहला कारखाना उड़ीसा में स्थापित किए थे सोलह सौ तिरसठ में। लेकिन शीघ्र ही देखिएगा कि अंग्रेजों ने बंगाल, बिहार, पटना, बालासोर, ढाका में अपनी कारखाने खोलने लगे। सोलह सौ उनचालीस ईस्वी में अंग्रेजों ने चंद्रगिरी के राजा से मद्रास को पट्टे पर लेकर कारखाने की स्थापना की, साथ ही कारखाने की किलाबंदी कर उसे फोर्ट सेंट जॉर्ज, ये नाम जरूर याद रखिएगा, फोर्ट सेंट जॉर्ज नाम दिया था। यानी कि सोलह सौ उनचालीस ईस्वी में अंग्रेजों ने चंद्रगिरी के राजा से मद्रास को पट्टे पर लेकर कारखाने की स्थापना की, साथ ही कारखाने की किलाबंदी कर उसका नाम जो रखा था फोर्ट सेंट जॉर्ज रखा था। ये पूछ देता है कि फोर्ट सेंट जॉर्ज कहाँ था, तो मद्रास में था। और वहाँ से ये चंद्रगिरी के जो राजा थे से मद्रास से पट्टे पर लेकर ये कारखाने की स्थापना किए थे। अगला हम लोग देखते हैं, बंगाल में सुल्तान शुजा ने सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में एक फरमान निकाला जिसमें कंपनी को तीन हजार रुपये वार्षिक कर के बदले व्यापार करने का विशेषाधिकार दिया था। सोलह सौ अगर छप्पन की बात करें में दूसरा निशान मंजूर किया गया। इसी प्रकार कंपनी ने देखिएगा कि सोलह सौ बहत्तर में शाइस्ता खां से और सोलह सौ अस्सी ईस्वी में औरंगजेब से व्यापारिक रियायतों के संबंध में फरमान प्राप्त कर लिया था। आगे हम लोग बात करते हैं। अब देखिएगा कि धीरे धीरे अंग्रेज जो है मुगल राजनीति में इंटरफेयर करने लगते हैं, हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर देते हैं। सोलह सौ छियासी ईस्वी में हुगली को लूटने के बाद अंग्रेज और मुगल सेना में संघर्ष हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप कंपनी को सूरत, मसूलीपट्टनम, इसको मुसलीपट्टनम या मसूलीपट्टनम दोनों एक ही कहा जाता है, विशाखापट्टनम आदि कारखानों में अपने अधिकार खोलने पड़े। परंतु अंग्रेजों द्वारा देखिएगा कि क्षमा याचना करने पर अंग्रेज बहुत जल्दी क्षमा मांग लेते थे और उससे क्या हुआ कि औरंगजेब ने उसे डेढ़ लाख रुपए मुआवजे देने के बदले पुनः व्यापार के अधिकार दे दिए। अब यहाँ के जो थे वो क्षमा याचना मांगा, ये तुरंत दे दिया और उसको मुआवजा के बाद पुनः व्यापार करने की अनुमति दे दी। उस सबको चाल भारतीय मुगल बादशाह, कई मुगल बादशाह थे, समझते थे या कुछ तो समझने में इतना नाकाम हुए, जिसके बाद आप देखिएगा कि प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन और बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ के बाद भारत के काले दिन शुरू हो जाते हैं। आगे हम लोग देखते हैं, जब औरंगजेब ने डेढ़ लाख रुपए मुआवजा देने के बदले पुनः व्यापार के अधिकार दे दिए और सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में एक फरमान निकाला जिसमें तीन हजार रुपये निश्चित वार्षिक कर के बदले बंगाल में कंपनी को सीमा शुल्क देने से छूट दे दी। अब हम लोग देखते हैं सोलह सौ अंठानवे की घटना। सोलह सौ अंठानवे में कंपनी ने तीन गांव सुनातनी, कोलिकता जिसको कलकत्ता नाम पड़ा था, और गोविंदपुर को जमींदारी बारह हजार रुपये का भुगतान कर प्राप्त कर ली। यहाँ पर निर्मित कारखाने के अगल बगल जो कारखाने स्थापित हुए थे सुना सुना नट्टी, कोलकाता और गोविंदपुर में, तो इसके अगल बगल में देखिएगा कि Fort William Fort William Fort William का निर्माण किया गया और कारखाने में यही कलकत्ता नगर कहलाने लगा। बाद में यही क्षेत्र जो है कलकत्ता के रूप में कहलाया, जिसकी नींव जॉब चार्नॉक ने रखी थी। जॉब चार्नॉक। अब कई बार पूछ देता है कि कलकत्ता शहर को किसने बसाया था, तो जॉब चार्नॉक ने बसाया था, इसे भी याद रखिएगा। कई बार पूछ देता है कि फोर्ट विलियम कहाँ स्थित है, तो फोर्ट विलियम कलकत्ता में है। जैसे हम लोग ऊपर में देखे थे कि मद्रास में फोर्ट सेंट जॉर्ज था, उसी तरह से कलकत्ता में फोर्ट विलियम है। ये दोनों में कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, क्लियर रहिएगा। आगे हम लोग देखते हैं, कंपनी के एक योग्य डॉक्टर विलियम हैमिल्टन, जिसे सम्राट फर्रुख सियर को एक प्राणघातक फोड़े से निजात दिलाई थी, की सेवा से खुश होकर 1717 ईस्वी में सम्राट ने ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए बहुत से सुविधाएं फरमान जारी किया था। उसमें पहला था कि बंगाल में कंपनी को तीन हजार रुपये वार्षिक देने पर निःशुल्क व्यापार का अधिकार मिल गया। दूसरा था कि कंपनी को कलकत्ता के आसपास आसपास भूमि किराए पर लेने का अधिकार मिल गया। तीसरा था कि कंपनी द्वारा बंबई की टकसाल से जारी किए गए सिक्कों को मुगल साम्राज्य में मान्यता मिल गई।
आगे हम लोग देखते हैं चौथा, तो इसमें था कि सूरत में दस हजार वार्षिक कर देने पर निःशुल्क व्यापार का अधिकार प्राप्त हो गया। ये सब सुविधाएं मिली थी। आगे हम लोग देखते हैं, एक इतिहासकार हैं, उनका नाम है Orms, अंग्रेजी में ओ आर एम एस। ये जो है ने फर्रुख सियर द्वारा जारी किए गए इस फरमान को कंपनी का महाधिकार पत्र, जिसको हमको हम लोग देखे हैं Magna Carta of the company कहा गया था, ये इतिहासकार Orms ने कहे हैं। कई बार पूछ देता है कि जो फर्रुख सियर द्वारा जारी किए गए थे फरमान, उसको कंपनी का महाधिकार पत्र या मैग्ना, मैग्ना कार्टा ऑफ कंपनी किसने कहा था, तो इतिहासकार Orms ने कहे थे, ये भी याद रखिएगा। आगे हम लोग देखते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी एक निजी व्यापारिक कंपनी थी जिसने 1600 ईस्वी में शाही अधिकार पत्र द्वारा व्यापार करने का अधिकार प्राप्त कर लिया था। हम लोग 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना देखे थे। कंपनी का मुख्य उद्देश्य धन कमाना था, ब्रिटेन की विदेश नीति को कार्यान्वित करना नहीं। यानी जो कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, उसका मूल उद्देश्य जो था धन कमाना। ऐसा नहीं था कि इसका कंपनी का था कि अपनी विदेश नीति को कार्यान्वित करना। ये ब्रिटेन के विदेश नीति के कार्यान्वयन से संबंधित ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं थी। इसका मेन उद्देश्य ही था कि धन कमाना था। कंपनी को चार्टर के समय सीमा को बढ़ाने के लिए ब्रिटिश सरकार को आर्थिक सहायता देनी पड़ती थी। अब देख लीजिए, कंपनी को अगर भारत में या पूर्वी देशों में व्यापार करना है तो उसको ब्रिटिश सरकार को कुछ आर्थिक सहायता देनी पड़ती थी और उसके बदले में उसको अधिकार पत्र मिलता था कि जाइए पूर्व देशों से आप व्यापार कीजिए। इसमें दोनों का फायदा होता था। अब आगे देखते हैं, 1708 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रतिद्वंदी कंपनी एक थी न्यू कंपनी का ईस्ट इंडिया कंपनी में विलय हो गया। जो न्यू कंपनी थी इसका विलय हो गया ईस्ट इंडिया कंपनी में 1708 में। अब इसका परिणाम क्या हुआ कि the United company of merchant of England trading with East Indies की स्थापना हुई।
इसके परिणाम स्वरूप जो हुआ, जब न्यू कंपनी ईस्ट इंडिया में मर्ज हुई तो इसका परिणाम हुआ कि उसका नाम हो गया the United company of merchants of England trading with East Indies की स्थापना हो गई। कंपनी और उसके व्यापार की देखरेख गवर्नर इन काउंसिल करता था। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जो कंपनी थी, कंपनी और उसके व्यापार का जो देख रेख करता था वो गवर्नर इन काउंसिल द्वारा किया जाता था। तो इस प्रकार हम लोग भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन से संबंधित जो एग्जाम में बार-बार पूछते हैं उसके बारे में हम लोग देखे हैं। इसको आप ज़रूर दो तीन बार देखिए, पूरी तरह से डेट वाइज याद हो जाएगा। Thank you.